दोस्तों सब्सक्राइब आपको आपको चाहें कि कोई अजनभी कॉल आपको करें तो यह वी आप चाहते हैं तो यह आप सेलेक्टिव लो जिनका कॉल यह अजया तो भी आप कर सकते हैं ऐसा करने कि आपको शेटिंग में जाना है इस तरह से अब यहां पर लिख दीजें DND search box में DND लिख दीजे अब यहां पर दिखाए देगा है do not disturb आपको इस पर क्लिक कर दिना है अब यहां पे option दे रहे है turn on मुझे on करने के लिए तो मैं भी on नहीं करूंगा आपको बता रहा हूं ठीक है यहां पर दिया है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है यदि आप सब्सक्राइब लोगों को कॉल रीजिप रहने चाहते हैं D&D मोल में भी तो आपको करना क्या होगा allow calls में जहां पर लिखा है from static contact only start मतलब ही देखो अब इसको में मिनिवाइज करता हूँ जो मेरा contact list है यह मेरा contact list है यहां पर देखिए star है star के अंदर मेरी family member के नंबर है जो dnd mode में यह call करेंगे मुझे तो मेरा call आ जाएगा अमाली star mode में लाना कैसे है जैसे कि यह मिरे भाईय का नंबर है ठीक है भाईय का नंबर में इस तरस क्लिक करेंग तो यहां पर star बना हुआ आप इस पर क्लिक कर देंग तो star हट जाएगा और यह list से गयब हो जाएगा और भाईया जब मैं dnd mode पर रहूंगा तो मिरा भाई मुझे call नहीं कर पाएंगे तो इसलिमें को start category में add किया हुआ हूँ तो इस तरह से मिरे भाईया dnd mode में भी मुझे call कर पाएंगे ऐसा आपको करना है तो start mode में आप सभी contact list को add कर दिया फिर उसके बाद आप करना है from start contact only आप चाहते कि यह जो की contact name आप में same हो वही सब आपको dnd mode में call कर सकते हैं यह आप जिनको चाहते हैं उनको start only or do not allow the calls मतलब कोई भी आपको calls में disturb नहीं करेगा तो इस तरह से हैसा कर सकते हैं तो मैं start it मतलब कोई भी call करे लेकिन मेरे family member के हो तो उनका call screen पर दिखाए दिख जाएगा यदि आप इसको on करते हैं तब अब यहां पर SMS MMS यह सब don't allow कि SMS MMS कुछ भी सो नहीं होना चाहिए आप रिस्टिक्ट सभी को जैसे है वैसे रहन दीजिएगा और on करना है तो on करने के लिए तो आप यहां से on कर सकते हैं या आप drop menu से यहां पर देख सकते हैं को क कर दिया हूं तो मैं off कर देता हूं इस तरह से आप अप्रेंडी मूर्ग का एक्टिवेट कर सकते हैं यह तने सब्सक्राइब मुड़ें दने माप